आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सामान्य ज्ञान के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो कि कहीं ना कहीं परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और आगे भी इस तरह के प्रश्न और इसमें इससे जुड़े हुए जो प्रश्न हैं आ सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम देख लेते हैं यहाँ पर पहला प्रश्न हमारा होगा, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से, भगवत गीता से, मत्स्य पुराण से या फिर मुंडकोपनिषद से। हम यहाँ पर देख लेते हैं उत्तर क्या होगा इसका। तो उत्तर हो जाएगा मुंडकोपनिषद से। सत्यमेव जयते जो है कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से। अच्छा, मुंडकोपनिषद है क्या? तो मुंडकोपनिषद एक उपनिषद है। अब उपनिषदों की संख्या कितनी है? तो 108। और ये मुंडकोपनिषद जो है यहाँ से ही लिया गया है सत्यमेव जयते। इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये प्रश्न पूछा गया प्रश्न है। और जितने भी मैंने प्रश्न इसमें कवर किए हैं कहीं ना कहीं परीक्षाओं के पूछे गए प्रश्न ही हैं, इसीलिए इम्पोर्टेंट हैं। इन सभी को आप चाहें तो एक नोट्स के रूप में लिखते रहिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। हम यहाँ पर देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से, सामवेद से, यजुर्वेद से या फिर अथर्ववेद से। हम देख लेते हैं उत्तर क्या होगा हमारा, ऋग्वेद से। जो गायत्री मंत्र है ये यूपी टेट में भी एक बार प्रश्न पूछा गया था, ऋग्वेद से लिया गया है गायत्री मंत्र। तो गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से। और तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऋग्वेद से। अब ऋग्वेद से जुड़ा हम एक फैक्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वेदों की संख्या कितनी है। जब भी वेदों की बात आए, एक काम किया करिए, आप जो भी चीज़ें हों उन्हें एक दूसरे से जोड़कर याद किया करिए। इससे क्या होता है, याद रहती हैं। कोई भी बात अगर आपको याद नहीं रहती, कोई क्वेश्चन आपको याद नहीं रहता है, तो उसको हमेशा जोड़ कर पढ़ा करिए। इससे क्या होगा, जो चीज़ें आपको कठिन लगती हैं वो चीज़ें धीरे धीरे आसान लगनी रहे लगने लगेंगी और वो ये चीज़ें आप भूलेंगे कभी नहीं। जैसे वेदों की संख्या, जब भी वेदों की बात आए तो वेदों की संख्या आप जरूर ध्यान देंगे कितनी है, चार। अब चार में कौन कौन सी हैं? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। वेद कितने हैं? चार। कौन कौन से हैं? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। और इन वेदों को क्या कहा जाता है? संहिता। क्या कहा जाता है? संहिता कहा जाता है। और जय संहिता अलग नाम है, ये आप ध्यान में रखिएगा। जय संहिता जो है महाभारत का पुराना नाम है। महाभारत का पुराना नाम क्या है? महाभारत का पुराना नाम क्या है? जय संहिता। और वेदों को क्या कहा जाता है? संहिता। तो इसको लेकर आप कंफ्यूज मत होइएगा। हम आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या होगा, डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक के पुस्तक किसने लिखी थी या पुस्तक के लेखक कौन हैं?
तो जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, विक्रम सिन्हा या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो हमारा उत्तर क्या होगा? हमारा उत्तर होगा डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। और जवाहरलाल नेहरू जी भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। आगे हम देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या होगा, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये और कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। तो कंचनजंगा, गाडविन ऑस्टिन इसे केटू भी कहते हैं, नंदा देवी या फिर एवरेस्ट। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? केटू या गाडविन ऑस्टिन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर होगा। और विश्व की अगर हम बात करें तो क्या होगा? एवरेस्ट। यहाँ पर हम देख लेते हैं भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है गाडविन ऑस्टिन है। इसकी ऊंचाई क्या है? 8611 मीटर। कितनी है? 8611 मीटर। ये भारत की बात हो रही है। और जब बात होगी विश्व की तो विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है एवरेस्ट है और इसकी ऊंचाई क्या है? 8848.86 मीटर। और ये कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। इनको आप चाहें तो नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको लगे कि वीडियो, जो भी वीडियो में चीज़ें बताई जा रही हैं इंपॉर्टेंट हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस चैनल का लिंक भी जरूर शेयर करिएगा, वीडियो का लिंक जरूर शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा आपको कैसा लग रहा है वीडियो। आगे हम देख लेते हैं भारत में जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? असम, मेघालय, मध्य प्रदेश या फिर उत्तराखंड। क्या है? उत्तराखंड। हम देख लेते हैं भारत में जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? असम। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? उत्तराखंड। हमें फिर से विकल्प बताने जा रहा था आपको, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सही उत्तर हमारा? उत्तराखंड। और हम यहाँ पर बात करेंगे उत्तराखंड से जुड़े हुए कुछ चीज़ों की, जैसे यहाँ पर जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। आगे हम देख लेते हैं क्या हो जाएगा, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। तो अब हम उत्तराखंड से जुड़े हुए कुछ फैक्ट देख लेते हैं, जैसे उत्तराखंड में फूलों की घाटी है, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है, नंदा देवी नेशनल पार्क है, गंगोत्री नेशनल पार्क है और गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान है। कहाँ पर? उत्तराखंड में। अब आप उत्तराखंड की राजधानी कमेंट जरूर करिएगा। हम आगे देख लेते हैं तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? म्यांमार, नेपाल, भूटान या फिर चीन। म्यांमार, नेपाल, भूटान और चीन। और आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं ये भी आप जरूर कमेंट करिएगा। आगे हम देख लेते हैं उत्तर क्या हो जाएगा? म्यांमार। तुजू दर्रा जो है भारत को म्यांमार देश से जोड़ता है। हम आगे देख लेते हैं, डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? न्यूटन थे, मैडम क्यूरी, आइंस्टीन या फिर अल्फ्रेड नोबेल। तो यहाँ पर सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा? Alfred Nobel. डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? Alfred Nobel. और हम आगे देख लेते हैं, अच्छा अल्फ्रेड नोबेल जो थे अठारह सौ सड़सठ में डायनामाइट की खोज की थी। किसने? अल्फ्रेड नोबेल ने। हम आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न क्या होगा? 2028 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? जापान, भारत, ब्राजील या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरह के प्रश्न बन सकते हैं परीक्षाओं में, इसीलिए इनको आप जरूर कवर करिएगा। हम यहाँ पर देख लेते हैं सही उत्तर क्या होगा? संयुक्त राज्य अमेरिका। क्या हो जाएगा? संयुक्त राज्य अमेरिका। हम आगे देख लेते हैं, यहाँ पर हम आगे देखेंगे। अगला प्रश्न है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? अठारह वर्ष होनी चाहिए, बीस वर्ष होनी चाहिए, पच्चीस वर्ष होनी चाहिए या फिर तीस वर्ष होनी चाहिए। तो इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? सही उत्तर होगा पच्चीस वर्ष। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम जो आयु है पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। हम यहाँ पर देख लेते हैं, लोकसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु जो है कितनी है? पच्चीस वर्ष। और राज्यसभा के लिए, राज्यसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु जो है क्या हो जाएगी? तीस वर्ष। यानी लोकसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष है और राज्य राज्यसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तीस वर्ष। और राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु क्या है? पैंतीस वर्ष। हम आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न क्या होगा? भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफलानुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। यानी जो क्षेत्रफल के आधार पर उत्तर प्रदेश किस स्थान पर आता है, तो हमको ये बताना है। हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर होगा हमारा चौथा। क्या हो जाएगा? चौथा। और अगर उत्तर प्रदेश का चौथा स्थान है, अच्छा उत्तर प्रदेश की बात हो रही है तो उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। और लखनऊ का नाम बदलकर अब क्या हो गया है? लक्ष्मणपुरी। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसे आप जरूर याद रखिएगा।
उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। उसका नाम बदलकर क्या हो गया है? लक्ष्मणपुरी। और किस नदी के किनारे है? गोमती नदी के किनारे है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये सारे, इन्हें आप जरूर कवर करिएगा। अब हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश किस स्थान पर है, तो चौथे स्थान पर है यूपी यानी उत्तर प्रदेश। अब हम बात कर लेते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान किस स्थान पर है? तो पहले स्थान पर है राजस्थान, और दूसरे स्थान पर क्या हो जाएगा? तो दूसरे स्थान पर है एमपी यानी मध्य प्रदेश, और महाराष्ट्र जो है तीसरे स्थान पर है। यानी पहले स्थान पर क्या हो जाएगा? पहले स्थान पर होगा राजस्थान, दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश, तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र और चौथे स्थान पर यूपी। ध्यान से इसे आप जरूर नोट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपकी परीक्षा में बन सकते हैं। अगर आप यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, एमपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं, सी टेट की तैयारी कर रहे हैं, यूपीपी, यूपीएसआई, एसएससी जीडी, इन सभी परीक्षाओं के लिए ये सामान्य अध्ययन के सारे प्रश्न, सारे वीडियो, सारी क्लासेज इंपॉर्टेंट हैं। इसीलिए मैं ज़्यादा प्रश्न एक साथ नहीं बताता हूं, ताकि आप कम समय में एक दो बार अगर वीडियो को देख लेते हैं तो सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी फैक्ट के साथ। इसीलिए मैं बहुत सारी चीज़ों को बताता हूं ताकि आपको याद रहे, कोई भी चीज़ आप भूले नहीं। और एक दूसरे से जुड़कर जोड़कर आप जब पढ़ते हैं, जुड़ी हुई चीज़ें आप पढ़ते हैं तो आसानी से आपको याद करने में आसानी होती है और उन्हें आप कभी भूलते नहीं हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट ज़रूर करिएगा, और आप किस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं ये भी आप ज़रूर कमेंट करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।